नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बीट का जूस। अब देखिए, वीडियो को बंद मत नहीं कीजिएगा। देख सकते हैं जो बीट है, वैसे तो डॉक्टर कहते हैं कि सेब यानी कि एप्पल और बीट आप रोज़ाना लें। अब देखिए, बीट जो है एक दो टुकड़े हम सलाद के तौर पर ज़बरदस्ती खा लेते हैं, पर बीट आपको कितना पता ही है कि हमारे शरीर के लिए कितना फ़ायदेमंद है। अगर रोज़ाना आप एक ग्लास बीट के जूस का पी लेते हैं ना, तो आप कोसों बीमारियों से दूर रहेंगे। तो चलिए बताती हूँ। और ये टेस्टी भी होता है जूस, इतना नहीं बुरा भी नहीं होता है। उसके लिए आपको चाहिए एक मीडियम साइज़ का बीट, इसके ऊपर का छिलका निकाल ले, पानी से इसे अच्छे से वॉश कर ले। उसके बाद इस तरह से ग्रेट यानी कि कद्दूकस कर लेना है। देखिए इस तरह से कद्दूकस करने के बाद मैंने यहाँ पर ले लिया है मिक्सर जार और इसके अंदर ये कद्दूकस किया हुआ बीट हम डाल देंगे। वैसे जब हम टुकड़े करके बीट डालते हैं ना, तो वो कभी-कभी पीसने में मुश्किल होती है, इस, इसलिए कद्दूकस करके डालें। और इसका स्वाद बढ़ाने के लिए और मैं इसके अंदर डाल रही हूँ एक नींबू का रस। नींबू का रस डालने के बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है एक गिलास भरकर पानी और इसे ढककर हम अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से पीस लिया। इसके अंदर मैंने डाल दिया है काला नमक और अब मैंने यहाँ पर एक बर्तन ले लिया है, उसके ऊपर मैंने छन्नी रख दी है और जूस को हम छान लेंगे। अब देखिए, छानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, भले ही आपने इसे अच्छे से पीस लिया है। अगर आपको पसंद है तो आप ऐसे भी पी सकते हैं, पर छान कर पियेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। देखिए, एक गिलास मैंने और पानी डाला है छानते समय और इसे मैंने अच्छे से छान लिया है। अब ये जो पल्प बचा है ना, आप चाहे तो इसे कोई भी सब्जी में डाल दे या फिर इसके अंदर नमक, मिर्च, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची डालकर, जैसे हम आटे मतलब रोटियों के लिए आटा गूंथते हैं ना, बस उसमें ये स्टफ़ करके पराठा भी बना सकते हैं। तो बस इसे मैंने साइड में रख दिया है, जूस बनकर तैयार है। यहाँ पर ले लीजिए दो ग्लास और इसके अंदर ये जूस डाल दें और फटाफट से पी जाए। ऊपर से आप चाहे ना तो भुना ज़ीरा पाउडर भी डाल सकते हैं, ये सच्ची में बहुत ही टेस्टी लगता है। और नींबू डालिएगा और भी टेस्ट इसका अच्छा आएगा। और रोज़ाना सुबह को एक गिलास ज़रूर इसे पिए, कोसों बीमारियों से दूर रहेंगे और हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। तो बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद भी आएगा। तो ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताइए कैसी लगी रेसिपी। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.